नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। महाराष्ट्र में ईडी के ताबड़तोड़ एक्शन से घबराए संजय राउत लगातार जिस तरीके की बयानबाजी कर रहे हैं और उनकी तरफ से दावा ये किया गया था कि आज वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और जो खुलासे वो BJP नेताओं को लेकर करेंगे उसके बाद BJP नेताओं को जेल जाना पड़ेगा। तो संजय राउत ने प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित किया है और जिस तरीके से उन्होंने तमाम दावे किए थे कि उसके बाद BJP नेताओं को जेल जाना पड़ेगा, हालांकि ऐसा कुछ हुआ नहीं है, लेकिन जिस तरीके से संजय राउत ने ये पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, इसे एक इंटरनेशनल प्रेस कॉन्फ्रेंस करार देते हुए संजय राउत ने ये कहा है। संजय राउत ने BJP पर तमाम गंभीर आरोप लगाए। सिर्फ इतना ही नहीं, BJP नेता Kirit Somaiya जो लगातार संजय राउत को लेकर एक के बाद एक बड़े खुलासे कर रहे हैं, उनके लिए जिन शब्दों का इस्तेमाल संजय राउत की ओर से किया गया है शायद हम कैमरे पर आपको नहीं बता पाएंगे, लेकिन संजय राउत की ये पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस साफ तौर पर बता रही है कि किस तरीके से शिवसेना और संजय राउत घबराए हुए हैं। जो BJP को लेकर ये दावा कर रहे थे कि आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद BJP के तमाम नेताओं के पसीने छूट जाएंगे, लेकिन इस पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में संजय राउत पसीने पसीने होते नजर आए। संजय राउत की ओर से आरोप ये लगाया गया कि उन्हें धमकी दी गई थी कि सरकार नहीं गिराई गई तो उन्हें जेल में डाल दिया जाएगा। सिर्फ इतना ही नहीं, दावा संजय राउत ये कर रहे हैं कि शिवसेना किसी से नहीं डरती है, हमें परेशान करने वालों से साल 2024 के बाद निपटा जाएगा। शिवसेना के सांसद संजय राउत की ओर से कहा गया है कि बहुत बर्दाश्त कर लिया है, लेकिन अब बर्बाद करेंगे। तो इस तरीके से इस पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो BJP पर जमकर बरसे, लेकिन जिस तरीके से वो बोल रहे थे और जो तमाम आरोप उन्होंने BJP नेताओं पर लगाए, वो साफ तौर पर इशारा कर रहे थे कि कहीं ना कहीं संजय राउत अब बेहद ज्यादा डरे हुए हैं। जिस तरीके से ईडी का ताबड़तोड़ एक्शन जो है वो महाराष्ट्र में लगातार जारी है और खासतौर पर Mumbai में अलग-अलग जगहों पर ईडी छापेमारी कर रही है। एक तरफ अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम के गुर्गों के ठिकानों पर छापेमारी हो रही है, तो दूसरी तरफ शिवसेना के सांसद संजय राउत भी 100 करोड़ रुपए के कोविड घोटाले में फंसे हुए हैं और इस घोटाले का खुलासा BJP नेता Kirit Somaiya की ओर से ही किया गया था। और दूसरा, उनकी बेटी जिस वाइन कंपनी की डायरेक्टर हैं, उस वाइन कंपनी पर भी अब ईडी शिकंजा कसती नजर आ रही है और उस वाइन कंपनी के जो पार्टनर हैं सुजीत पाटकर, उससे पहले ही ईडी छानबीन कर चुकी है। तो जाहिर तौर पर अब संजय राउत की बेटियां ईडी के रडार पर हैं और इन तमाम चीजों से संजय राउत घबराए हुए हैं और यही वजह है कि आज की पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में संजय राउत ने जिस भाषा का इस्तेमाल किया और जिस भाषा में उन्होंने बातचीत की और BJP पर गंभीर आरोप लगाए। ईडी के अधिकारियों पर तमाम गंभीर आरोप लगाए गए। वो साफ तौर पर बता रहा है कि संजय राउत की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं। आपको बता दें, संजय राउत ने कई गंभीर आरोप लगाए हैं, जिसमें उन्होंने कहा है कि शिवसेना जो है नामर्दों की तरह वार करने वालों से कभी नहीं डरती है और इतना ही नहीं, BJP नेता Kirit Somaiya को दलाल करार दिया है। संजय राउत ने कहा है कि मैंने कुछ दिन पहले केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah को फोन किया था, मैं उनका बहुत सम्मान करता हूं और जो कुछ भी हो रहा है वो अच्छा नहीं है। मैंने उनसे कहा कि उनकी एजेंसियां जो हैं वो मेरे परिवार, दोस्तों और बच्चों को परेशान कर रही है। यानी ईडी जब मनी लॉन्ड्रिंग मामले में छानबीन कर रही है, फिर चाहे वो PMC बैंक घोटाला हो या फिर तमाम अलग-अलग कंपनियों में जिस तरीके से शेल कंपनियां बनाई गई हैं उसमें लगातार फर्जी लेन देन का खुलासा हुआ है, उन कंपनियों की छानबीन हो रही है और संजय राउत का परिवार अब ईडी की रडार पर है। तो इस बीच कहीं ना कहीं संजय राउत मजबूर हुए हैं कि इस तरीके से प्रेस कॉन्फ्रेंस करके BJP नेताओं को डराया जाए, लेकिन जो कुछ भी उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, कहीं ना कहीं संजय राउत के पास उस बात के सबूत नहीं थे। संजय राउत ने एक बार फिर से ये दोहराया कि आ, उन पर इस बात का दबाव बनाया गया था कि वो सरकार गिरा दें और दावा संजय राउत की ओर से ये भी किया गया कि 20 दिन पहले कुछ लोग जो हैं BJP के कुछ प्रमुख लोग मुझसे मिलने के लिए आए थे और बार-बार मुझे ये कहा गया था कि इस सरकार से निकल जाएं, ये हमारी पूरी तैयारी है, हम या तो राष्ट्रपति शासन लगाएंगे या कुछ विधायकों को हमारी तरफ ले लेंगे, लेकिन ऐसा मैंने मना कर दिया और उसके बाद जेल में डालने की धमकी दी गई, सरकार गिराने की धमकी दी गई, ये तमाम आरोप लगाए गए। लेकिन उन तीन प्रमुख नेताओं के नाम का खुलासा अभी भी संजय राउत नहीं कर पाए हैं। तो संजय राउत के पास वो नाम ही नहीं है, सिर्फ इस तरीके की बयानबाजी संजय राउत कर रहे हैं जाहिर तौर पर। और हाल ही में जिस तरीके से हमने देखा कि BJP के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं महाराष्ट्र के चंद्रकांत पाटिल, उन्होंने ये दावा किया था कि 10 मार्च के बाद महाराष्ट्र में BJP की सरकार होगी और कहीं ना कहीं अब BJP का ये बयान संजय राउत को डरा रहा है और यही वजह है कि उन्होंने सवाल किया है कि आखिर किस बिहाफ पर BJP ने ये दावा किया है कि 10 मार्च के बाद महाराष्ट्र में BJP की सरकार होगी। ये सवाल भी संजय राउत की ओर से किया गया। तो कुल मिलाकर इस पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में संजय राउत ने कहीं ना कहीं Kirit Somaiya जो लगातार उन पर और उनके घोटालों का पर्दाफाश कर रहे हैं। आपको बता दें Kirit Somaiya BJP के नेता हैं और इससे पहले वो शिवसेना में रहे हैं, तो जाहिर तौर पर वो महाराष्ट्र में uddhav thackeray सरकार और मुख्यमंत्री uddhav thackeray शिवसेना के तमाम काले कारनामों को बखूबी तरीके से जानते हैं और यही वजह है कि वो एक एक कर तमाम बड़े खुलासे कर रहे हैं। न सिर्फ कोविड को लेकर ये 100 करोड़ रुपए का खुलासा संजय राउत पर किया, बल्कि इसके अलावा शिवसेना के प्रमुख और मुख्यमंत्री uddhav thackeray के परिवार पर अलीबाग में 19 बंगले बनाने का आरोप भी उन्होंने लगाया था। बाकायदा तमाम सबूत उन्होंने सामने रखे थे, लेकिन संजय राउत अब उन तमाम सबूतों को पूरी तरीके से दरकिनार कर रहे हैं। केंद्रीय जांच एजेंसियों का गलत इस्तेमाल केंद्र सरकार कर रही है और इतना ही नहीं, इस पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान संजय राउत का जिस तरीके से रवैया रहा, जिस तरीके से उन्होंने ईडी, सीबीआई, देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi और केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah को लेकर कहा कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को गौर से सुने और कहा कि दरअसल केंद्र सरकार केंद्रीय जांच एजेंसियों का इस्तेमाल करके महाराष्ट्र, बंगाल और झारखंड की सरकार को गिराना चाहती है, लेकिन Shiv sena कमजोर नहीं है, Shiv sena किसी से डरने वाली नहीं है। ये तमाम तरह की बयानबाजी जो है वो Shiv sena सांसद संजय राउत की ओर से की गई है। तो फिलहाल संजय राउत गिरफ्तारी से डरे हुए हैं। जिस तरीके से तमाम घोटाले एक के बाद एक सामने आ रहे हैं और तमाम मामलों में ईडी का सिकंजा संजय राउत पर गहराता जा रहा है। तो कुल मिलाकर संजय राउत की बौखलाहट ही इस पूरी पीसी के दौरान कहीं ना कहीं देखने को मिली, जहां उन्होंने ईडी के अधिकारियों पर भी गंभीर आरोप लगाए। उन्होंने कहा कि दरअसल चाहे गोली मारो चाहे कुछ भी करो, मैं डरने वाला नहीं हूं। ईडी के नाम पर Mumbai के प्रतिष्ठित जो बिल्डर्स हैं उनसे वसूली की जा रही है। 60 बिल्डर्स से 300 करोड़ रुपए जमा किए गए हैं, ये भी संजय राउत की ओर से कहा गया। सिर्फ इतना ही नहीं, Kirit Somaiya को लेकर कहीं ना कहीं घेरने की कोशिश जो है वो की गई और एक कंपनी का जिक्र किया गया, निकॉन इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी, जो कि Kirit Somaiya की कंपनी है और उसमें किस तरीके से घोटाला हुआ है, इन तमाम बातों का जिक्र जो है वो संजय राउत की ओर से किया गया है। महाराष्ट्र को बदनाम करने की ये बड़ी साजिश हो रही है। हम पार्टी के लिए जान देने को तैयार है, ऐसा कोई नहीं है जो मुझे जेल भेज सकता है। इस तरीके की ये बयानबाजी साफ तौर पर दिखा रही है कि किस तरीके की छटपटाहट है। लेकिन इन तमाम बयानों पर अब BJP ने पलटवार किया है। महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री Devendra Fadnavis की पत्नी अमृता फडणवीस ने संजय राउत की इस पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस पर ट्वीट किया है और लिखा है कि आज फिर एक बिल्ली ने दहाड़ने की कोशिश की है। तो वहीं नितेश राणे ने भी संजय राउत पर वार किया है और लिखा है कि जब चाटना होता है तो पवार साहब हैं, जब काटने का मन हो तो बाला साहिब हैं और इसे कहते हैं लोम्बतिया राउत। इस तरीके से पलटवार जो है वो किया गया है। और चूंकि इस पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में mohit kamboj का जिक्र भी संजय राउत की ओर से किया गया और कहा गया कि वो नहीं जानते कि mohit kamboj कौन है, लेकिन mohit kamboj Devendra Fadnavis को डुबाने का काम करेंगे, ये उनकी तरफ से कहा गया। इस पर BJP नेता mohit kamboj ने ट्वीट किया है और कहा है कि वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके संजय राउत के एक एक सवाल का और एक एक आरोप का जवाब देंगे, ये उनकी तरफ से कहा गया है। तो कुल मिलाकर आज की पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसमें संजय राउत ने BJP नेता Kirit Somaiya को घेरने की कोशिश की, उन्हें कहीं ना कहीं आ, उनकी कंपनी को लेकर जो खुलासा किया और साफ तौर पर ये बताया कि ईडी का इस्तेमाल किया जा रहा है, ईडी का इस्तेमाल करके उन्हें फंसाया जा रहा है। लेकिन शायद संजय राउत ये भूल गए हैं कि दरअसल आज जिस गिरफ्तारी का डर उन्हें सता रहा है, लेकिन कुछ वक्त पहले उन्होंने अपनी सत्ता का दुरुपयोग करते हुए किस तरीके से Mumbai पुलिस का इस्तेमाल करते हुए तमाम नेताओं को गिरफ्तार किया है, फिर चाहे उसमें केंद्रीय मंत्री नारायण राणे की गिरफ्तारी हो या फिर उनके बेटे नितेश राणे को भी हाल ही में गिरफ्तार किया गया था। फिलहाल वो जमानत पर बाहर हैं, उन्हें भी एक मामले में दरअसल गिरफ्तार किया गया। और इसके अलावा अर्नब गोस्वामी की गिरफ्तारी को लेकर पहले ही Mumbai के पूर्व पुलिस कमिश्नर परमवीर सिंह बड़ा खुलासा कर चुके हैं कि किस तरीके से अनिल देशमुख के कहने पर उनकी गिरफ्तारी हुई थी। अनिल देशमुख जो कि महाराष्ट्र के पूर्व गृहमंत्री रह चुके हैं और फिलहाल जेल में बंद हैं, लेकिन आज अगर अनिल देशमुख को गिरफ्तार किया गया है तो वो भी कहीं ना कहीं संजय राउत को चुभ रहा है। और संजय राउत की ओर से ये कहा गया है कि दरअसल एक 80 साल के बुढ़े को गिरफ्तार कर लिया गया जो कि एक हार्ट पेशेंट है, उसका भी ख्याल नहीं रखा गया। तो संजय राउत आखिर इस तरीके की बयानबाजी क्यों कर रहे हैं, जिसने गलत किया है, जिस पर गंभीर आरोप हैं, जिस पर हर महीने 100 करोड़ वसूली के सबूत ईडी को हाथ लगे हैं, तो उसकी गिरफ्तारी जाहिर तौर पर होगी, फिर चाहे वो 80 साल का हो या 90 साल का हो। लेकिन कुल मिलाकर संजय राउत की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बताती है कि किस तरीके से संजय राउत फिलहाल महाराष्ट्र में ईडी की ताबड़तोड़ छापेमारी से बौखलाए हुए हैं और कहीं ना कहीं डर साफ तौर पर दिखाई दिया है कि अगला नंबर गिरफ्तारी का संजय राउत का भी हो सकता है, क्योंकि लगातार एक के बाद एक बड़ा खुलासा संजय राउत को लेकर हो रहा है और संजय राउत और उनका परिवार ईडी की रडार पर है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।